इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ xtrade speed app का अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं। xtrade speed एप्लीकेशन ये एक ट्रेडिंग ऐप है, तो अगर आपने जो है इस ऐप के अंदर अकाउंट बनाना है लेकिन आपको फर्स्ट टाइम इसके अंदर अकाउंट बनाने नहीं आता है तो आपको वीडियो को एंड तक बिल्कुल ध्यान से देखना है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप इसके अंदर एक नया अकाउंट अच्छे से क्रिएट कर सकते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अकाउंट बनाने से पहले इस ऐप को डाउनलोड कर लेना, जिसका लिंक मेरे Telegram चैनल में मिल जाएगा। Telegram के यहाँ पर जो है चैनल का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। ये रहा मेरा Telegram चैनल, इसे आप ज्वाइन कर लेना। और यहाँ पर मैं जो है और भी काफ़ी अच्छे से एप्लीकेशन का लिंक डालता रहता हूँ। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले अब इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद सीधा आपको इस ऐप को खोल लेना है, यानी ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं तो आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर ऊपर में ऑप्शन है साइन अप और लॉगिन का ऑप्शन है, ठीक है। तो अगर आपने इससे पहले अकाउंट बनाया होगा तो आप लॉगिन पे क्लिक करके जो है आप अपना ईमेल एड्रेस को डालकर लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपको साइन अप करना है, नया अकाउंट बनाना है, तो सिंपली आपको करना क्या है, सिंपली ईमेल पर क्लिक करके और पासवर्ड पर क्लिक करके आप यहाँ पर जो है अपना एक नया अकाउंट बना सकते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए आपको इससे अपना अकाउंट नहीं बनाना है तो आप डायरेक्ट गूगल से, फेसबुक से, एप्पल आईडी से भी इसमें एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको मोबाइल नंबर से बनाना है तो मोबाइल पे क्लिक करके आप यहाँ पर मोबाइल नंबर से भी साइन अप कर सकते हैं। सिंपली मुझे जो है मोबाइल नंबर से बनाना है तो सिंपली मैं एंटर योर मोबाइल नंबर पे क्लिक करूंगा। जो भी मेरा मोबाइल नंबर है सिंपली मैं उसको फिलअप कर देता हूं और इसके बाद आपको साइन अप पे क्लिक करना है। अब साइन अप पे आप लोग जैसे ही क्लिक कर देते हो तो आप लोगों के सामने जो है यहाँ पर थोड़ा सा वेटिंग लेगा। यहाँ पर जो है आपको डिटेक्ट करेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो कुछ देर आपको वेट करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए बोलेगा, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से इस एरो पे क्लिक करके इसको इधर यहाँ पर इस गोल वाला जो है यहाँ पर दिख रहा है ना, इसको इसमें फिट कर देना है। बस आपको कुछ नहीं करना होता है। फिट करने के बाद दोस्तों आपने जो नंबर डाला होगा ना, उस नंबर पे एक कोड गया होगा, उस कोड को आपको फिलअप करना होगा। जो भी आपने नंबर डाला है उस नंबर पे कोड गया है। कोड मेरा आ चुका है और ये कोड को आपको सिंपली यहाँ पर फिलअप करना है, ठीक है। तो चलिए हम इस कोड को यहाँ पर जो है फिलअप कर देते हैं। कोड फिलअप करने के बाद आपको कंफर्म करना है एंड जैसे ही आप लोग कंफर्म करोगे तो आप लोगों के सामने जो यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन दे देगा। तो आप लोग क्या करो, यहाँ पर एक नया पासवर्ड बना लो। जो भी आप पासवर्ड बनाएंगे उसे आपको याद रखना है, ताकि अगर इन फ्यूचर अगर दूसरे फ़ोन में अगर आप लॉगिन करते हैं ना तो आप अपने मोबाइल नंबर और पासवर्ड को डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं एक जो है पासवर्ड, बढ़िया सा एक पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपको साइन अप के बटन पे क्लिक करना है। साइन अप पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो आप लोगों के सामने इस तरह का पेज आता है, ठीक है। परमिशन को अलाउ करना है और इस तरह का पेज आपको मिलेगा। सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पर जो नाम है वो आप यहाँ पर डाल दीजिए। फिर आपको यहाँ पर जेंडर पे क्लिक करके आप मेल है या फिर फीमेल है वो आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर हमने सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको जो है यहाँ पर कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ पूछा जाएगा, तो जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उसे आप यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। एंड यहाँ पर जो है सेलेक्ट करने के बाद आप क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पर मंथ और ईयर सेलेक्ट करना है, फिर आपको कंफर्म करना है, फिर आपको कंटिन्यू करना है। फिर आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पर आपको अपना जो है एड्रेस को फिलअप करना है। सबसे पहले यहाँ पर कंट्री सेलेक्ट करना है, कंट्री पे क्लिक कीजिए। अगर आप इंडिया से हैं तो इंडिया सेलेक्ट करें, अगर आप और कंट्री से अदर कंट्री से हैं तो अदर कंट्री को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इंडिया से हूँ, मैंने इंडिया सेलेक्ट किया है। इसके बाद आपको सिटी सेलेक्ट करना है, जो भी सिटी है उसे आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो है आपको सिटी के बाद आपको फुल एड्रेस को फिलअप कर देना है। फिर आपको पिन कोड डालना है। आप जिस एरिया में रहते हैं ना वहाँ का एक पिन कोड होता है, तो वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है, ठीक है। पिन कोड को फिलअप करने के बाद आपको कंटिन्यू वाला जो बॉक्स मिलेगा इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद इस तरह का पेज आएगा। फिर आपको जो है फाइनल एंड सबमिट का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर बोलेगा कि फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन आपसे पूछा जाएगा, तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो है एम्प्लॉयमेंट स्टेटस है तो इस पर क्लिक कीजिए। आप क्या करते हैं, जैसे कि आप एम्प्लॉयमेंट है या फिर बिजनेस ओनर है या फिर जो भी है उसे आप सिलेक्ट कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं जैसे कि मैं यहाँ पर स्टूडेंट हूँ तो यहाँ पर मैं या फिर बिजनेस मैन है तो बिजनेस को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो है what is your business, business क्या है तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अदर्स को सिलेक्ट करता हूँ एंड इसके बाद इसमें जो है इनकम कितना है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है आ, मैं ये इतना इनकम सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद आपको फाइनल एंड सबमिट पे क्लिक करना है। अब जैसे इस पर क्लिक कर देते हैं तो आप लोगों के सामने इस तरह का डिपॉजिट करने का ऑप्शन आएगा। तो फिर यहाँ से आपको बैक आना है, यहाँ पे कैंसिल कर देना है और आपका जो अकाउंट है इसके अंदर बन के तैयार हो गया है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर आपको मी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोगों को जो है अकाउंट यहाँ पर बन के तैयार हो गया। एंड इस तरीके से आप इसमें आप ट्रेड कर सकते हैं। एंड आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना, वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।